फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा पास्ट कंटिन्यूअस टेंस के बारे में। इससे पहले मैंने आपको पास्ट इंडिफिनिट टेंस के बारे में बताया था, उससे पहले पास्ट प्रेजेंट कंटिन्यूअस के बारे में, लेकिन आज मैं पास्ट कंटिन्यूअस के बारे में आपको बताऊंगा कि पास्ट कंटिन्यूअस टेंस आपको कैसे बनाना है। पहले आपको जानना है पास्ट कंटिन्यूअस टेंस की पहचान क्या होती है, यानी कि आइडेंटिटी क्या हुआ करती है। पास्ट कंटिन्यूअस की पहचान होती है वाक्यांत में रहा था, रही थी, रहे थे, या फिर उठा था, बैठा था, खड़ा था आदि शब्द यदि आते हैं तो होता है पास्ट कंटिन्यूअस टेंस। उसके बाद आपको ये जानना है कि आप बनाओगे कैसे, पहले कौन सा सेंटेंस रहेगा, अफर्मेटिव, फिर निगेटिव, फिर इंट्रोगेटिव, उसके बाद डबल इंट्रोगेटिव सेंटेंस। लेकिन पहले आपको जानना क्या है, पहले अफर्मेटिव सेंटेंस बनाना है। अफर्मेटिव सेंटेंस जिसे साधारण वाक्य कहते हो, अफर्मेटिव सेंटेंस कैसे बनाओगे, उसका रूल्स है सब्जेक्ट रहेगा, फिर वाज या वर रहेगा, उसके बाद वर्ब में आईएनजी फॉर्म लगाना जिसे क्रिया की चौथी अवस्था कहते हैं, उसके बाद ऑब्जेक्ट लिखना, उसके बाद ईटीसी। यदि सेंटेंस और बड़ा होता तो आगे लिख देना है आपको। लेकिन आपको ये समझना वाज वर कहाँ पर लगाना है। यदि सेंटेंस सिंगुलर है तो वहाँ पर आपको वाज लगाना है, सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वाज लगाना है, सब्जेक्ट प्लूरल है तो वहाँ पर आपको वर का प्रयोग करना है। लेकिन प्लूरल तो आई भी होता है, लेकिन आई के साथ आपको वाज ही लगाना है। अब यहाँ पर एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल बनाकर मैं आपको दिखा रहा हूँ कैसे आपको बनाना है। बहुत आसान है बनाना, आप सीख जाओगे। देखिए यहाँ पर है वह खाना बना रही थी, वह खाना बना रही थी, यानी वाक्यांत में रही थी शब्द आया, इसका मतलब पास्ट कंटिन्यूअस टेंस है। अब पास्ट कंटिन्यूअस का अफर्मेटिव सेंटेंस है तो आपको बनाओगे कैसे, पहले रूल्स दिया हुआ, पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट क्या हुआ, वह को english में क्या कहते हैं, सी, सी। उसके बाद क्या है, वाज या वर, वाज लगा दो, सी सिंगुलर है इसलिए लगेगा वाज। उसके बाद वर्ब में आईएनजी फॉर्म, वर्ब क्या है, बनाना। क्या बना रहे थे, खाना बना रहे थे, कुक मीन्स होता है बनाना, शी वाज कुकिंग, क्या बना रहे थे, खाना। फिर ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट खाना है, फूड। सेंटेंस और बड़ा है नहीं है, यहीं पर रोक दो, शी वाज कुकिंग फूड, आपका सेंटेंस बन गया। इसी तरह से है सर, शरणार्थी टोकरियां बेच रहे थे, रहे थे शब्द आया है, इसका मतलब क्या है, पास्ट कंटिन्यूअस। अफर्मेटिव सेंटेंस है, रूल्स क्या है, पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट क्या है इसमें, शरणार्थी, शरणार्थी को क्या कहते हैं, रिफ्यूजी, द रिफ्यूजीज, उसके बाद क्या है, वाज या वर। रिफ्यूजीज सिंगुलर नहीं है, प्लूरल है, इसलिए वर का यूज किया जाए, वर। फिर रूल्स क्या कह रहा है आपका, वर्ब की आईएनजी फॉर्म। वर्ब क्या है, बेचना। बेचना को english में क्या कहते हैं, सेल। सेल का हो जाएगा सेलिंग। उसके बाद क्या है, ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या है, क्या बेच रहे हैं, टोकरियां बेच रहे थे, the baskets, the baskets. Sentence आपका इतना ही है। यदि सेंटेंस और बड़ा होता तो आपको आगे ईटीसी लिखा हुआ है, यानी कि सेंटेंस बड़ा रहे तो आप इसके बाद लिख सकते हो। यानी कि इसी तरह दूसरा भी एग्जाम्पल आप बना सकते हो, चाहे जो वाक्य रहे। आपको यदि पास्ट कंटिन्यूअस का अफर्मेटिव सेंटेंस है तो इसी रूल्स के अकॉर्डिंग सेंटेंस बनाना है। बहुत आसान है बनाना। मैं दो एग्जाम्पल बनाकर आपको दिखा दिया हूँ। आप इसी तरह से नए सेंटेंस बनाकर प्रैक्टिस कर सकते हो, जिससे कि आपकी english और इम्प्रूव होती रहे। इसी तरह से हमारे वीडियो को देखने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि आने वाली वीडियो आप तक आसानी के साथ पहुंच सके। थैंक्स।